दोस्तो अगर आप भी महेंदर सिंग धोनी को एक बहत्रीन खिलाडी मानते हैं तो मार इस वीडियो को लाइक ज़रू कीजिगा दोस्तो जैसा कि आप जानते हैं IPL के आदे मुकाबले हो जाने के बाद IPL को बीच में ही निलंबित करना पड़ा था लेकिन अब वो घड़ी बिलकुल नजदीक आ चुकी है जब IPL के बचे हुए मुकाबलों को एक बर फिर शुरू किया जाए और IPL के सबसे पहले 16 सूपर किंग की टीम दूबई भी पहुँच चुकी है जाख खिलाडियों ने अपने प्रैक्टिस भी शुरू कर दी है लेकिन मैंदर सिंग धोनी तो अलगी अंदाज में प्रैक्टिस करते हुए दिखे उन्होंने अपने इस प्रैक्टिस में एक ऐसा गगन चुम्बी छक्का लगाया कि गेंट सिधा मैदान के पार जागी दी धोनी का ये शोट देखकर तो सभी की आखे फटी की फटी रह गई तो चलिए बताते हैं आपको धोनी की उस गगन चुम्बी छक्के के बारे में लेकिन उसे पहले आप से भी को क्या लगता है मैंदर सिंग धोनी और सुरेश रहना में से कौन बढ़िया सिक्सर किंग है नीचे कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताईएगा दोस्तो जैसा कि आप जानते हैं आईपेल के दूसरे चरण का आयोजन सितंबर के महीने में होना है और आईपेल की तैयारिया पूरी तरह से जोरो शोरो से चल रही है लेकिन महेंदर सिंग धोनी की अगवाई चेननाई सूपर किंग्स की टीम तो अभी सही दूबई पहुँच चुकी है क्योंकि आईपेल के बचे मुकाबले दूबई और ओमान के मैदान पर खेले जाएंगे और महेंदर सिंग धोनी ऐसी कोई भी गलती नहीं करना चाहते जिसकी वज़े से उनकी टीम को इसका खाम बाजो की भी महेंदर सिंग धोनी के सामने एक न चली धोनी ने एक गेंद पर इतना लंबा गगन चुम्भी छका लगाया की गेंद सीधे स्टेडियॄ के पार जागिरी और गेंद इतनी ज्यादा तेज थी कि पलक जपकते ही सिधा स्टेडियम के पास जागिरी बता दे चेने सुपर किंग्स के कोच के साथ सुरेश रहना की भी आखे फटी की फटी रह गई क्योंकि धोनी इंटरनेशनल करियर में सन्यास ले चुके हैं लेकिन बावजूद इसके उन्होंने इस तरह का छक्का ल कर दी कि धोनी को अभी टी ट्वेंटी वर्ल्ल कप में वापसी करनी चाहिए क्योंकि उनके अंदर प्रतिबाह है और वो आज भी भारती टीम की कमान को बखुबी ढंग से समाल सकते हैं लेकिन दोस्तों जिस तरह से धोनी ने अपनी गगन चुमी छके लगा कर अन्य टीमो को चेतावनी दे दी लेकिन दोस्तों आपको क्या लगता है क्या धोनी अपने घातक बल्लेवाजी के दम पर चे नई सूपर किंग्स की टीम को आई पेल 2021 का खिताब जिता पाएं या नहीं इस बात का जवाब नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर दीजेगा और इस तरह की खबरों के लिए हमारी यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा